Jai Hind Dosto, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnline CLASSES में। दोस्तों, इंडियन आर्मी में ओपन रैली की अभी बहुत ज़्यादा भर्तियों की भरमार चल रही है, तो आपके पास में है इंडियन आर्मी में भर्ती होने का सुनहरा मौका। आज हम जिस भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है दोस्तों Pithoragarh_ARO के लिए, जो भर्ती दोस्तों 15 फरवरी से 23 फरवरी 2021 के बीच में Pithoragarh_ARO के अंडर आने वाले डिस्ट्रिक्ट्स के लिए की जाएगी। इस भर्ती की लोकेशन होगी दोस्तों कुमाऊं रेजिमेंटल सेंटर रानीखेत में। मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि कुमाऊं रेजिमेंटल सेंटर में 28 दिसंबर से एक भर्ती और है जो कि रिलेशन की भर्ती है, और ये जो भर्ती है जिसके बारे में हम आज बात कर रहे हैं ये 15 फरवरी से 23 फरवरी 2021 के लिए है। और दोस्तों ये जो भर्ती है ये ओपन भर्ती है, इस भर्ती में कोई भी रिलेशन की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। इस भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस पिथौरागढ़ ने ये भर्ती निकाली है। Army recruitment rally at, at the Kumaon regimental centre Ranikhet from 15 फरवरी 2021 से 23 फरवरी 2021। और ये जो भर्ती है दोस्तों वो पिथौरागढ़ चंपावत ऑफ उत्तराखंड स्टेट, मतलब आप पिथौरागढ़ या फिर चंपावत स्टेट के डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। ये जो भर्ती है वो 15 फरवरी 2021 से 23 फरवरी 2021 के बीच में होनी है और इसका जो भर्ती का लोकेशन होगा वो है कुमाऊं रेजिमेंटल सेंटर रानीखेत, ठीक है। उसके बाद में इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो आज से यानी कि 17 दिसंबर 2020 से स्टार्ट हो चुके हैं और इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 30 जनवरी 2021 तक चलेंगे। उसके बाद में 31 जनवरी 2021 से 1 फरवरी 2021 के बीच में आप इसके जो है वो आपके एडमिट कार्ड आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर सेंड कर दिए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर soldier general duty, soldier general duty, duty IDG, उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे सोल्जर टेक्निकल, सोल्जर क्लर्क्स और सोल्जर ट्रेड्समैन 10th पास, इन पदों पर यहाँ पर दोस्तों भर्ती होने वाली है। तो जल्दी जल्दी मैं आपके लिए इनकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन और ये फिजिकल रिक्वायरमेंट होगी वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों जनरल ड्यूटी के लिए आपके लिए मतलब जीडी की भर्ती को 17 से 21 साल आपकी एज होनी चाहिए, 17.5 से 21। डेट ऑफ बर्थ आपकी 1 अक्टूबर 1999 से 1 अप्रैल 2003 के बीच में होनी चाहिए। हाइट आपकी एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, वेट आपका 48 केजी और चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर होना चाहिए। इस भर्ती में शामिल होने को आपको क्लास टेंथ पास होना चाहिए और क्लास टेंथ में आपके 45% मार्क्स होना चाहिए। किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके 33% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। ये तो होगी आपकी सोल्जर जनरल ड्यूटी की भर्ती के बारे में आपको डिटेल, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पे सोल्जर टेक्निकल, तो सोल्जर टेक्निकल की अगर आप भर्ती देखना चाहते हैं तो आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल होनी चाहिए। हाइट आपकी एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, वेट आपका एक सॉरी वेट आपका फोर्टी एट के जी और चेस्ट आपका सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर। इस भर्ती में शामिल होने के लिए आपको टेन प्लस टू पचास परसेंट मार्क के साथ आपको पास होना चाहिए और किसी भी सब्जेक्ट में आपके चालीस नंबर से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में हम बात करते हैं सोल्जर क्लर्क की। इस भर्ती में शामिल होने को आपको age limit same as technical है, साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट आपकी एक सौ बासठ सेंटीमीटर, वेट आपका फोर्टी एट के जी और चेस्ट आपका सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर होना ज़रूरी है। उसके बाद में आपको क्लास ट्वेल्थ पास होना चाहिए। क्लास ट्वेल्थ में आपके पास में इंग्लिश और मैथ सब्जेक्ट होना अनिवार्य है और उसके बाद में आपके क्लास ट्वेल्थ में सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और टोटल ओवरऑल आपकी जो टोटल मतलब ईच सब्जेक्ट में आपकी जो परसेंटेज है वो फिफ्टी परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। Soldier tenth soldier tradesman tenth pass की जो भर्ती है इसके लिए बिल्कुल दोस्तों आपकी हाइट आपकी एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, वेट फोर्टी एट के जी, चेस्ट सेवेंटी सेवन centimetre, class tenth simple pass होना जरूरी है, ठीक है। तो ये थी दोस्तों Pithoragarh_ARO की भर्ती, जिसके जो मेन मेन पॉइंट्स थे वो मैं आपको बता चुका हूँ। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, Jai Hind, जय भारत।